Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, जैसा कि लास्ट क्लासेस में हमने यूनिट वन को अच्छे से कंप्लीट कर लिया है, आप अपने कंटेंट में जाइए और देखेंगे यूनिट वन नाम होगा, उस यूनिट का नाम आपका इंट्रोडक्शन ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स के नाम से होगा और अंदर उसके जितने क्लासेस हुई हैं वो और उस क्लासेस में जो पढ़ाया मैंने उसकी पीडीएफ अवेलेबल है। अब हम यूनिट टू की बात करें तो यूनिट टू में भी अगर आप कंटेंट में जाकर देखते हैं तो यूनिट टू का नाम आपके पास में यही सेम आपको मिलेगा, National इनकम अकाउंटिंग, और उसके अंदर कितने लेक्चर हो चुके हैं वो लेक्चर और उसकी पीडीएफ आपको यूनिट टू के अंदर मिल जाएगी। जैसे कि अगर आप देखेंगे विड्रॉल्स एंड इंजेक्शन, तो ये टॉपिक हमारा ऑलरेडी कवर है यूनिट टू के अंदर और यूनिट टू के कंटेंट में मिलेगा। आप लाइव क्लासेस में, आप अभी मुझसे जुड़े हुए हैं, लाइव क्लासेस में जुड़े हुए हैं, लेकिन कंटेंट कहाँ पर मैनेज होकर के रहता है वो आप कंटेंट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको फोल्डर और नाम और टाइटल सब आपको सीक्वेंस, क्लास नंबर, वो सब कुछ आपको वहाँ मिलेगा। तो आप वहाँ एक बार जाएं, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। क्लियर है बच्चे? चलिए अब यूनिट टू में आज की क्लासेस में हम सबसे पहले National इनकम अकाउंटिंग हम यूनिट टू का कवर कर रहे हैं और इसमें हमें क्या सीखना होगा, National इनकम को कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, और National इनकम को कैलकुलेट करने के लिए आपको इन सभी टॉपिक्स को आपको समझना होगा। तो आज की क्लासेस में हम concepts of GDP and national income के बारे में बात करेंगे। देखिए, जीडीपी एक अलग चीज होती है और National इनकम एक अलग चीज होती है। अब सवाल है कि जीडीपी क्या होता है, National इनकम क्या होता है, ये आपको बाद में समझ में आएगा। उससे पहले आपको ये समझने की नीड है कि जीडीपी को समझने के लिए, National इनकम को समझने के लिए आपको डोमेस्टिक टेरिटरी और नॉर्मल रेजिडेंशियल स्टेटस, ये दोनों टॉपिक को आपको अच्छे समझोगे तभी आप जीडी को समझ, जीडीपी समझ पाओगे और तभी आप National इनकम समझ पाओगे। ज़्यादातर लोगों की गलतफहमी है कि जीडीपी और National इनकम एक ही चीज़ है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। लेकिन वो कैसे अलग हैं वो आपको डोमेस्टिक टेरिटरी के कॉन्सेप्ट को समझने के बाद और नेशनल रेजिडेंशियल स्टेटस को समझने के बाद ही आपको जीडीपी और आप National इनकम के बीच में डिफरेंशिएट कर पाएंगे। तो आइए सबसे पहले हम आज की क्लास में जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं डोमेस्टिक टेरिटरी। अब देखिए बच्चे, डोमेस्टिक टेरिटरी क्या होता है। देखिए दो तरीके की टेरिटरी का मतलब हो गया सीमा, डोमेस्टिक का मतलब हो गया घरेलू सीमा। तो डोमेस्टिक टेरिटरी का क्या मतलब है? दो तरीके की टेरिटरी होती है, एक पॉलिटिकल टेरिटरी या फिर उसको आप ज्योग्राफिकल टेरिटरी भी बोल सकते हैं। ये चीजें क्या होती है आप देख रहे हैं, जैसे एक एग्जांपल के लिए अगर आप चीजों को देखें, ये आप देख रहे हैं ये येलो वाला पार्ट जो आप देख रहे हैं, ये जो आप येलो जो शाइन कर रहे हैं, जो लाइट है, जिस ये पार्ट देख रहे हैं आप, येलो पार्ट, this one देख रहे हैं ना आप, ये ये वाला बच्चे जो है, ये जो बाउंड्री है, ये ये जो सीमा है, ये जो टेरिटरी है, इसी टेरिटरी को हम बोलेंगे पॉलिटिकल टेरिटरी या फिर ज्योग्राफिकल टेरिटरी।
इसको हम डोमेस्टिक टेरिटरी नहीं बोलेंगे। सीमा का मतलब तो आपके मन में यही आता है कि जो भारत की सीमा है। अब भारत, मैं अपने देश की National इनकम की बात करूं या मैं अपने देश की जीडीपी की बात करता हूं और सीमा की बात आ जाए तो आपके पास बाउंड्री की बात आ जाए, टेरिटरी की बात आ जाए, तो आपके मन में कुछ यही आपकी बाउंड्रीज आएंगी। ये ठीक है, एक्सेप्ट करता हूं ये बाउंड्री है, बट इस बाउंड्री को हम पॉलिटिकल टेरिटरी बोलते हैं या फिर ज्योग्राफिकल टेरिटरी बोलते हैं, बट इसको हम अपना डोमेस्टिक टेरिटरी नहीं कहते हैं। तो इस बाउंड्री का नाम क्या हो गया? इस बाउंड्री का नाम हो गया बच्चे पॉलिटिकल टेरिटरी। क्लियर है बच्चे, ये बात समझ में आई आपको? ये पॉलिटिकल टेरिटरी है या फिर ज्योग्राफिकल टेरिटरी है। लेकिन मैं बात कर रहा हूं डोमेस्टिक टेरिटरी की। तो डोमेस्टिक टेरिटरी क्या होता है बच्चे? ये बेसिकली डोमेस्टिक टेरिटरी को हम इकोनॉमिक टेरिटरी भी कहते हैं। तो एक बात ध्यान से समझिएगा कि पॉलिटिकल टेरिटरी या फिर ज्योग्राफिकल टेरिटरी ये एक चीज है, डोमेस्टिक टेरिटरी और इकोनॉमिक टेरिटरी ये दोनों एक चीज है। और हमारा जो टॉपिक है और जो हमारा सब्जेक्ट है वो है डोमेस्टिक टेरिटरी के ऊपर। हमारा सब्जेक्ट पॉलिटिकल नहीं है, जो कि हम पॉलिटिकल या फिर ज्योग्राफिकल टेरिटरी को हम डिस्कस करेंगे, वो एक अलग कंसेप्ट है। बट फिर भी मैंने आपको यहाँ पर एक बहुत कम शब्दों में बता दिया कि पॉलिटिकल टेरिटरी या ज्योग्राफिकल टेरिटरी क्या होता है। जो आपके मन में एक इमेजेस क्रिएट होते हैं, ये एक पॉलिटिकल टेरिटरी का इमेज क्रिएट हो रहा है, बट ये हमारा टॉपिक नहीं है। हमारा टॉपिक है डोमेस्टिक टेरिटरी का। तो आइए समझते हैं डोमेस्टिक टेरिटरी क्या है या फिर इकोनॉमिक टेरिटरी क्या है। देखिए बच्चे, हमारा देश और हमारे देश में रजिस्टर कोई भी कंपनी, एक तो हमारा भारत है ही, और हमारे भारत में कोई कंपनी अगर रजिस्टर है, जैसे कि मान लीजिए कि टाटा कहाँ का नागरिक है? भारत का। अंबानी जी कहाँ के नागरिक हैं? भारत के। ये कोई भी कंपनी स्टार्ट करते हैं तो उसका जो है रजिस्ट्रेशन, जो उसका सेटअप है वो कहाँ होता है? वो भारत में होता है, वो रजिस्टर भारत में होता है। वो भारत में रजिस्टर होने के बाद वो भारत में तो वो काम कर ही सकते हैं, बिजनेस कर ही सकते हैं, लेकिन इंडिया के बाहर रेस्ट ऑफ वर्ल्ड कहीं पर भी वो वहां पर भी अपनी उस कंपनी को आप एक्सपेंड कर सकते हैं। जब वहां पर उस कंपनी को वो एक्सपेंड करेंगे तो होगी वो इंडियन कंपनी ही, क्योंकि वो इंडिया में रजिस्टर्ड है। तो अपने कंपनी को एक्सपेंड करेंगे तो जहां पर वो अपने प्लांट लगाएंगे, जहां पर वो जहां पर वो प्लांट लगाएंगे, जो मशीनरी लगाएंगे, तो वो जो एरिया है ना, भले वो इंग्लैंड के अंदर कर रहे हैं रतन टाटा जी ऐसा, या मुकेश अंबानी जी, कि इंग्लैंड में कोई एक प्लेस देखा उन्होंने, इंग्लैंड में कोई एक प्लेस देखा और उस प्लेस को देखने के बाद वहाँ पर उन्होंने एक प्लांट एंड मशीनरी कुछ अपना स्टैब्लिश कर दिया, बट वो जो कंपनी है इंडिया में रजिस्टर्ड है। तो इंग्लैंड में होने के बाद भी वो चीज़ें इंग्लैंड में अगर है या फिर किसी और कंट्री में है, इंग्लैंड छोड़ी कोई भी कंट्री में है, और वहाँ पर जो है टाटा जी ने एक अपना प्लांट लगा दिया एक पर्टिकुलर एरिया में। अब वो एरिया भी हमारा इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर हम इकोनॉमी एक्टिविटी कर रहे हैं। क्लियर है बच्चे? हाँ, अगर आप बात करते हो आप पॉलिटिकल टेरिटरी, तो भैया ये हमारा देश का हिस्सा नहीं है, ये हमारा पॉलिटिकल टेरिटरी का हिस्सा नहीं है, ये हमारे ज्योग्राफिकल टेरिटरी में नहीं आता है। क्लियर है? यहाँ पर हम अपने आर्म्ड फोर्सेस वगैरह इस तरीके से हम अप्लाई नहीं कर सकते, यहाँ पर हम अपने लॉ अप्लाई नहीं कर सकते इंग्लैंड में। तो ये हमारा पॉलिटिकल टेरिटरी का पार्ट नहीं है, ये ना ही हमारे ज्योग्राफिकल टेरिटरी का पार्ट है, बट ये हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी हो गया, और इसी को हम बोलते हैं डोमेस्टिक टेरिटरी। तो इस तरीके से सिर्फ एक कंट्री क्यों, बहुत सारी कंट्री में जो है हमारे कुछ हेडक्वार्टर्स या कुछ प्लांट या गवर्नमेंट बहुत सारे काम कर रही होंगी। तो जिस जिस कंट्री में हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है वो वो पर्टिकुलर एरिया, वो पूरी कंट्री नहीं, वो पर्टिकुलर एरिया, वो पर्टिकुलर एरिया हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी के अंडर आ जाएँगे और हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर आ जाएँगे। तो आप इस बात को समझ रहे हैं कि पॉलिटिकल टेरिटरी में तो बाउंड्री बाउंड्री तक ही रहते हैं, लेकिन इकोनॉमिक टेरिटरी थोड़ा सा वास्ट कंसेप्ट है, थोड़ा वाइडर है, क्योंकि इकोनॉमिक टेरिटरी में आपकी जो टेरिटरी होती है वो आपकी पॉलिटिकल टेरिटरी से बाहर निकल करके रेस्ट ऑफ वर्ल्ड तक पहुँचती है, और वहाँ पे जहाँ जहाँ एक पर्टिकुलर स्पेस में वो फैक्ट्री है, जहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, जहाँ पे आप काम कर रहे हैं, जहाँ पर आपका ऑफिस है, हेडक्वार्टर है, वो पर्टिकुलर स्पेस ही आपके इकोनॉमिक टेरिटरी के साथ में लग जाएगा। क्लियर है बच्चे? अब आपके मन में एक क्रॉस क्वेश्चन आया होगा, सर जैसे इंडिया की बहुत सारी कंपनियाँ बाहर जाके काम कर रही हैं तो वो हमारे टेरिटरी का पार्ट हो गए। टेरिटरी का मतलब कौन सा टेरिटरी? पॉलिटिकल टेरिटरी का बिल्कुल भी नहीं, ज्योग्राफिकल टेरिटरी का बिल्कुल भी नहीं, वो हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट हो गए, मतलब हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो गए। हाँ बिल्कुल सही, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो गए। तो उसी तरीके से हमारे इंडिया के अंदर भी तो बाहर की कंपनी होंगी बहुत सारी। एप्पल है इंडिया के अंदर, मान लीजिए बेंगलोर में नीचे एप्पल आ गया, एप्पल ने एक अपना प्लांट लगाया यहाँ पर, तो ये तो बाहर की कंपनी है। तो ये फिर जैसे कि बाहर अगर हमारी कंपनी है तो वो वाला एक पर्टिकुलर एरिया हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट हो गया। तो हमारे अंदर अगर कोई बाहरी कंपनी है तो उसका क्या है, तो वो हमारी टेरिटरी का पार्ट नहीं है। क्लियर है बच्चे? वो जो है जिस कंट्री का है, मान लीजिए यूएसए का है, तो वो यूएसए की जो है डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर आएगा, यूएसए की डोमेस्टिक या फिर इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट होगी। क्लियर है बच्चे? इंडिया के अंदर मान लीजिए कि यूएनओ का कोई हेडक्वार्टर है इंडिया में, ठीक है, इंडिया में वर्ल्ड बैंक का कोई हेडक्वार्टर है, तो ये सारे के सारे जो हैं इंडिया के पॉलिटिकल टेरिटरी में आते हैं, इंडिया के ज्योग्राफिकल टेरिटरी में आते हैं, बट इंडिया के इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है, क्योंकि इसको जो फाइनेंस है ये इंडिया नहीं करेगी, ये जिस कंट्री से रिलेटेड है वो कंट्री करेगी। तो ये इसलिए भारत के अंदर भी बहुत सारा ऐसा, ऐसे प्लेसेस हैं जो कि हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। बात समझ रहे हैं आप? एक और एक्सरसाइज एग्जांपल लेता हूं, एम्बेसिस। एम्बेसिस क्या होता है इस बात को समझिएगा। देखिएगा, हर एक कंट्री को दूसरी कंट्री के साथ में कम्युनिकेट करना पड़ता है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, इंटरनेशनल लेवल पे अब हम बिजनेस ट्रेड कर रहे हैं और टूरिज्म भी वर्ल्ड लेवल पे है अब, तो ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, तो यहाँ पर एक कंट्री के गवर्नमेंट को दूसरे कंट्री के गवर्नमेंट के साथ में कम्युनिकेट करना होता है। अब वो कम्युनिकेशन कैसे हो, वो हर बात बात पे तो वहाँ के जो हैं ऑफिसर्स भारत आएंगे या फिर भारत के ऑफिसर फ्लाइट की टिकट लेकर वहाँ जाएंगे फिर कम्युनिकेट करेंगे, ये तो बड़ा बहुत ज़्यादा इश्यूज क्रिएट हो जाएगा इसमें, क्योंकि रेगुलर कम्युनिकेशन की नीड है। तो यहाँ पर क्या करेगी इंडिया अपने, इंडिया वो जैसे यूएसए की बात करता हूँ, तो यूएसए इंडिया को एक पर्टिकुलर स्पेस प्रोवाइड करवाएगी कि यहाँ पर आप अपने ऑफिसर्स को आप परमानेंट आप यहाँ पे रख सकते हैं। परमानेंट मतलब कि वो चेंज होते रहेंगे, आपके ऑफिसर वो आपके अपने पॉलिसीज का पार्ट है, बट हमने ये स्पेसेस आपके लिए अलॉट कर दिया है, आप यहाँ पर अपने एम्प्लॉय को ठहरा सकते हैं और यहाँ पर उनसे काम करवा सकते हैं। ये यूएसए में ही हमने आपको दिया और ये हमने अपने जो है प्रेसिडेंट हाउस और इन सबके आसपास ही दिया है, जिससे कि आप इजीली कम्युनिकेट हम लोगों से कर पाएँ। तो वो जो पर्टिकुलर स्पेस यूएसए में इंडिया को प्रोवाइड हुआ है यहाँ के ऑफिसर्स को रहने के लिए, जिससे कि हम दो कंट्री के बीच में कम्युनिकेशन हो पाए, वो पर्टिकुलर स्पेस को हम एम्बेसीज बोलते हैं। और सिर्फ यूएसए से ही क्यों, हमें जापान से भी कम्युनिकेट करने की नीड है, इंग्लैंड से भी कम्युनिकेट करने की नीड है, हमें पूरे के पूरे वर्ल्ड से कम्युनिकेट करने की नीड है, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से कम्युनिकेट करने की नीड है। रेस्ट ऑफ वर्ल्ड का मतलब क्या हो गया, भारत अपने आप से कम्युनिकेट करेगी ऐसा नहीं है, भारत अपने आप को छोड़ के बाकी पूरी दुनिया से कम्युनिकेट करेगी, तो रेस्ट ऑफ वर्ल्ड। तो इसका मतलब है कि भारत के जो ऐसे ऑफिसेस हैं, ऐसे एम्बेसीज हैं, ये सिर्फ यूएसए में नहीं होगा, इंग्लैंड में भी होगा, श्रीलंका में भी होगा, पाकिस्तान में भी होगा, अफगानिस्तान में भी होगा, जापान में भी होगा, चाइना में भी होगा, यूके में भी होगा, ऑस्ट्रेलिया में भी होगा, रशिया में भी होगा, यूक्रेन में भी होगा। क्लियर है बच्चे? ये हर पूरे वर्ल्ड, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में होगा, क्योंकि हमें हर रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में हर एक कंट्री के गवर्नमेंट से कम्युनिकेशन करने की रिक्वायरमेंट रहती है, वही कंट्री से लेवल पे।
तो जहां जहां पर हमारे ऑफिशियली एम्बेसीज हैं, वो पर्टिकुलर स्पेस पूरे के पूरे वर्ल्ड में, वो पर्टिकुलर स्पेस हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट होगी, हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगी, बट वो हमारा पॉलिटिकल टेरिटरी का पार्ट नहीं है। क्लियर है बच्चे? बट हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है। इसी तरीके से इंडिया के अंदर भी, इंडिया से भी कम्युनिकेट करना है तो वो जापान को भी करना है, यूएसए को भी करना है, बांग्लादेश को भी करना है। तो इंडिया के अंदर भी पूरी दुनिया के लिए हमने एम्बेसीज प्रोवाइड करवाया है, जो कि दिल्ली में ही है, क्योंकि दिल्ली में पार्लियामेंट वगैरह है तो ऑफिसर वगैरह बहुत कम टाइम में एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आ, जो स्पेस प्रोवाइड करवाया है वो सारा स्पेस, जैसे यूएस एम्बेसीज हो गया, जर्मन यूपीएस हो गया, रसिया एम्बेसीज हो गया, इस तरीके से फ्रांस एम्बेसीज हो गया। आप देखेंगे ना दिल्ली के अंदर बहुत सारे एम्बेसीज आपको मिलेंगे। वो सारा जो पर्टिकुलर प्लेस है, जो एम्बेसीज है, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। पहले आप डोमेस्टिक टेरिटरी को समझिए, उसके बाद मैं इनकम की बात करूंगा, उसके बाद मैं रेजिडेंशियल की बात करूंगा, फिर जाकर के मैं जीडीपी और फिर मैं National income की बात करूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको डोमेस्टिक टेरिटरी आपको समझ में आ गया हो, क्लियर है? तो आप, आप देखिएगा, अगर मैं बात कर रहा था टेरिटरी की, तो आप इस बात को जरा समझिए कि जितने भी एम्बेसीज रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में हैं इंडिया के, वो सारे के सारा पर्टिकुलर प्लेसेस हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है। इंडियन कोई कंपनी जितने भी रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में काम कर रही हो, पर्टिकुलर स्पेस में हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है। इंडिया के अंदर बाहर की कंट्रीज, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड के जो एम्बेसीज इंडिया में है, वो उनके डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। इंडिया में जो बाहर की कंपनीज हैं जो पर्टिकुलर स्पेस पे, वो उन कंट्री के डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगी, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं होगी। क्लियर है बच्चे, बात समझ में आया आपको? तो आइए पहले पढ़ लेते हैं कि डोमेस्टिक टेरिटरी क्या है। What is the meaning of the domestic territory of a country, क्या मतलब है इसका, तो देखते हैं। In common language the domestic territory of a country is understood to mean political territory of a nation. Normally ऐसा समझा जाता है कि जो डोमेस्टिक टेरिटरी है, नॉर्मली ऐसा समझा जा-, जाता है बच्चे कि जो डोमेस्टिक टेरिटरी है वो हमारा पॉलिटिकल टेरिटरी है, बट ऐसा नहीं है। तो ये वही बात कह रहा है, in common language the domestic territory of a country is understood to mean political territory of a nation, but in economics it refer to economic territory. लेकिन इकोनॉमिक्स के अंदर क्या है, इकोनॉमिक टेरिटरी है, which is much wider concept than the political territory. मैंने पहले तो बता दिया कि पॉलिटिकल टेरिटरी तो बाउंड्री तक है, बट इकोनॉमिक टेरिटरी इस बाउंड्री के बाहर भी है। क्लियर है बच्चे? तो यूनाइटेड नेशन, अब, अब अलग अलग थ्योरी दी, दी हुई है, जैसे यूनाइटेड नेशन ने डोमेस्टिक टेरिटरी की क्या डेफिनेशन रखी है। Economic territory the, uh, ऐसे कोई भी प्लेस है territory administrated by a government within the which the person, goods and the capital circulate freely. ये कह रहे हैं कि भैया डोमेस्टिक टेरिटरी एक कोई भी ज्योग्राफिकल पार्ट है जहां पर हमारे देश की सरकार जा सकती है, हमारे देश की गवर्नमेंट आ सकती है, हमारे हमारे गुड्स एंड सर्विसेज वहां पर फ्रीली मूवमेंट कर सकते हैं। ऐसा कोई भी ज्योग्राफिकल प्लेस है पूरे वर्ल्ड में, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा। क्लियर है बच्चे? Do we have this the freedom of circulation of a person? हमारे पर्सन कहीं पर भी जहां पर सर्कुलेट हो सकते हैं, गुड्स एंड कैपिटल हमारे सर्कुलेट हो सकते हैं in the embassies of a foreign countries located in India. ठीक है, इंडिया के अंदर अगर फॉरेन कंट्रीज के एम्बेसीज लोकेटेड है तो no should be the answer. तो क्या ये हमारे डोमेस्टिक का पार्ट है या हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है? Do we have this freedom of the circulation of a person, goods and capital in Indian embassies located in abroad? दो सवाल पूछा है आपसे कि जो इंडिया के अंदर रेस्ट ऑफ वर्ल्ड के एम्बेसीज है, क्या उस एम्बेसीज के अंदर आप पर्सन, गुड्स एंड सर्विसेज क्या आप मूवमेंट कर पाओगे? नहीं, आप जापान के एम्बेसीज के अंदर नहीं घुस सकते हो। इंडिया, इंडिया में दिल्ली में यूएस की एम्बेसी है, आप उसमें गुड्स एंड सर्विसेज या फिर आप कोई पर्सन उसमें नहीं जा सकता है, एंट्री अलाउ नहीं है। इसलिए वो सारा का सारा जो एम्बेसी जो भारत में है, जो दिल्ली में है, वो हमारे डोमेस्टिक का पार्ट नहीं है। क्या रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में जो हमारे एम्बेसीज हैं, क्या वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है? वो बिल्कुल हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का वो पार्ट है। क्यों पार्ट है? क्योंकि अगर यूएसए में हमारे कोई एम्बेसी है तो हम उसमें बोल, हमें पूरा फ्रीडम है कि हम अपनी एम्बेसी में जा सकते हैं, हम मतलब कि जो वहां से इस, इस, ये गवर्नमेंट उस एम्बेसी में जा सकती है और गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोवाइड करवाना है उनको वो प्रोवाइड करवा सकती है। तो इसका पूरा फ्रीडम है। तो वो वाला पार्ट जो है वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा। तो क्योंकि डोमेस्टिक टेरिटरी में हम उन्हीं चीजों को रखेंगे जहां पर हम पर्सन, गुड्स एंड सर्विसेज को हम फ्रीली मूव कर सकते हैं। तो कह रहा है do we have this freedom, हमें क्या हमारे पास में आजादी है of circulation of person, goods and capital in Indian embassies. हम इंडियन एम्बेसीज जो कि रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में है उसमें हम सर्कुलेट कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो yes should be the answer, implying that the foreign embassies located in India are not a part of the domestic and economic territory of India. बिल्कुल सही। On the other hand, the Indian embassies located the abroad are part of the domestic and economic territory of an India. Thus, the while the defining the term of the domestic territory, the focus is not to be on the political boundaries of a nation. जब भी आप डिफाइन कर रहे हैं किसको, अपने इकोनॉमिक टेरिटरी को, अपने डोमेस्टिक टेरिटरी को, तो उसमें पॉलिटिकल टेरिटरी कंसीडर नहीं करना है, पॉलिटिकल टेरिटरी का कोई रोल नहीं है। The focus is to be the on the such a geographical area where our persons और goods and our capital enjoy the freedom of the circulation. Clear है बच्चे, ये बात समझ में आए, आए आपको? कोई डाउट?
अब what does the domestic territory includes, तो डोमेस्टिक टेरिटरी क्या क्या इंक्लूड करती है। मैं भारत के हूँ, आप भी भारत में हैं, हम ये पढ़ते हैं कि भारत की डोमेस्टिक टेरिटरी में क्या क्या चीजें आएँगी। क्लियर है बच्चे? तो ship and aircraft owned and the operated by the normal residential between the two और the more countries, for example planes operated by the Air India between the Russia and Japan. एक एयर इंडिया कंपनी है जो कि रशिया और जापान के बीच में रूट को ये मैनेज करती है, तो वो जो पर्टिकुलर, अ, प्लेस है वो हमारे इंडिया के डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा, मैंने पहले बता दिया था। For example the planes operated by the Air Indian between the Russia and Japan are part the domestic territory of India. Clear है बच्चे? Similarly planes operated by the Singapore air, uh, Airways between the India and Japan, India Japan के बीच में, uh, सिंगापुर, uh, एयरलाइन है, तो वो हमारे डोमेस्टिक का पार्ट नहीं है क्योंकि वो अदर कंट्री की कंपनी है जो कि यहाँ पर काम कर रही है। Are the part of the domestic territory of the Singapore, ये सिंगापुर की डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो गई। क्लियर है बच्चे? समझ में आया आपको? Fishing vessels, oil and natural gas floating platforms operated by the residential of a country in the international water where the, they have the exclusive right of the operation. For example, fishing boats operated by the Indian fishermen in the international waters of India Ocean will be the considered the part of the domestic territory of India. भाई, भारत का कोई मछुआरा है जो कि किसी विदेश में कहीं पर जाकर के वो, वो बिजनेस कर रहा है, वो मच-, फिश, फिशिंग वगैरह का, और उसको परमिशन है वहाँ पे काम करने की, तो वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट आ जाएगा। एम्बेसीज, तो ये तो क्लियर है। तो, अ, consulates and the military establishment of a country located abroad, for example Indian embassies in the Russia is a part of the domestic territory of India. Russia के अंदर इंडियन एम्बेसीज है, तो वो, वो जो रशिया के अंदर जो प्लेस है, पर्टिकुलर प्लेस, वो हमारे डोमेस्टिक और इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट होगी। क्लियर है बच्चे? हमारी आर्मी अगर किसी देश में काम कर रही है तो वो पर्टिकुलर प्लेस हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगी। वही बात कर रहे हैं, ऑफिस और building used by the consul officer commissioner by the government to reside in the foreign country to the promote the interest of the country to which the belongs. तो ये भी हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा कि अगर हमने हमारी कंट्री ने कोई ऑफिस वगैरह हमारे गवर्नमेंट ने लिया हुआ है बाहर विदेश में। तो what does, uh, domestic territory not include, क्या क्या नहीं करता है, तो वही बात कहेगा ये, वही चीज़ों को उसका अपोजिट है ये। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास में अभी तक आपको टेस्ट योर सेल्फ, आप टेस्ट करेंगे आप अपने आप को।
अपने आप को करेंगे बच्चे test. An Indian company in London, India की कंपनी, इंडियन कंपनी जो कि भारत में रजिस्टर है और लंदन में लोकेटेड है, तो क्या हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है? तो या बिल्कुल यस, ठीक है। Microsoft office in India, Microsoft जो ऑफिस है माइक्रोसॉफ्ट का, तो माइक्रोसॉफ्ट क्या इंडिया की कंपनी है? नहीं, और वो इंडिया में है तो वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा। इंडिया में होने से बात नहीं बनती है। जो कंपनी जहाँ पर्टिकुलर स्पेस में काम कर रही कर रही है, जिस पर्टिकुलर एरिया में काम कर रही है, उसका रजिस्ट्रेशन बाहर है, वो किसी और कंट्री का, तो वो उस कंट्री के डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगी। लाइक यूएसए का है माइक्रोसॉफ्ट, तो ये जो इंडिया में जो ऑफिस है वो यूएसए के डोमेस्टिक टेरिटरी में काउंट होगा। क्लियर है ना? Company in India owned by the Japanese, तो जापान की डोमेस्टिक टेरिटरी होगी, भले वो इंडिया में कंपनी है। Offices of Reliance Industries in a New York, तो न्यूयॉर्क के अंदर जो रिलायंस है वो भारत की कंपनी है, तो वो वो पर्टिकुलर एरिया भारत के डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर काउंट होगा। Branch of foreign banks in India, foreign banks है तो कंपनी की तरह ट्रीट करिए इसको, वो पर्टिकुलर प्लेस उन उस कंट्री के टेरिटरी का पार्ट है। Indian embassies in Japan, Japan में इंडिया के एम्बेसीज है, तो भैया वो जो पर्टिकुलर प्लेस है, एरिया, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो गया। Branch of State Bank of India in China, तो बिल्कुल वहां पर हमारे person goods and services freely है मूव करने के लिए, तो क्यों हमारी कंपनी है तो इसलिए वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है। रशियन एम्बेसीज इन इंडिया, नहीं, रशियन एम्बेसीज जो है वो इंडिया में या हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है, क्योंकि इसके अंदर आप नहीं जा सकते हैं, इसमें आपको रशिया की परमिशन लेनी होगी। क्लियर है? Tata rented its building Google in America, Tata rented its building to Google in America, तो टाटा ने जो है एक बिल्डिंग रेंट पे लिया अमेरिका में, तो वो पर्टिकुलर एरिया हमारे डोमेस्टिक का पार्ट होगा। क्लियर है? तो अभी आप पहले डोमेस्टिक टेरिटरी को आप समझ लीजिए, और नेक्स्ट क्लासेस में मैं आपको, ज़्यादा बड़ा आपका सिलेबस नहीं है, छोटा सिलेबस है। यूनिट टू में ऑलरेडी मैं बहुत सारी क्लासेस ले चुका हूँ। यूनिट टू को ख़त्म करने में मुझे हार्डली चार से पाँच से छः क्लासेस और लगेंगे, तो सिक्स टू सेवन क्लासेस में मैं आपका यूनिट टू भी कवर कर दूंगा। सिर्फ तीन यूनिट बचेंगे हमारे पास में। तो मान के चलिए कि मार्च के महीने में आपके तीन यूनिट फिनिश कर दूंगा और आपके अप्रैल में दो यूनिट फिनिश कर दूंगा, तो आपका मई तक मैं सिलेबस लेकर के ही नहीं जाऊंगा। अब मई में पेपर आपका जब भी हो आप पेपर दे सकते हैं आप। क्लियर है बच्चे? तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस में।